Hello everyone, welcome back to the channel. ITR one जो कि सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म है, इसे आप खुद भी घर बैठे ऑनलाइन फाइल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि इसकी फाइलिंग कैसे की जाती है। सबसे पहले तो हम अकाउंट में लॉगिन कर लेंगे। असेसमेंट ईयर 24-25 की फाइलिंग करनी है, जो कि रिलेट करता है फाइनेंशियल ईयर 23-24 से। सबसे पहला काम हमें करना है कि हमें अपना AIS स्टेटमेंट डाउनलोड करना है और दूसरा 26 AS। सबसे पहले AIS इसलिए डाउनलोड करेंगे कि कंफर्म कर लेंगे कि हम ITR 1 file करने के लिए ही एलिजिबल हैं। अगर आपके स्टेटमेंट में शेयर्स की सेल या प्रॉपर्टी की सेल भी आ रही है तो फिर आप ITR 2 file करेंगे। तो सबसे पहले AIS को डाउनलोड करते हैं। Proceed, TIS summary form open कर लेते हैं। यहाँ से आपको सैलरी का अमाउंट मिल जाएगा। अभी यहाँ पे अपडेशन नहीं हुआ है, AIS update जून तक ही होगा, इसलिए यहाँ पर अभी सेविंग बैंक या FD कुछ भी नहीं दिख रही है। ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से वीडियो है। इसके बाद हम 26 AS open करते हैं। ई फाइल में जाएंगे, income tax returns, view form 26 AS, एक लगाएंगे, प्रोसीड करेंगे, view tax credit statement, assessment year 24-25, HTML download. Same वही एंट्री यहाँ पर भी रिफ्लेक्ट हो रही है। इनकम टैक्स रिटर्न जो हम फाइल करेंगे वो 26 AS और AIS दोनों के साथ मैच होनी चाहिए। डैशबोर्ड पर आ जाते हैं, फाइल नाउ पर क्लिक करेंगे, online filing, continue, individual, continue, select ITR form में ITR 1, proceed, let's get started. Taxable income more than the basic exemption limit, अगर ढाई लाख रुपए से ज़्यादा की आपकी इनकम है, फर्स्ट ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे, कंटिन्यू, ओके। अब हमें एक एक करके इन टैब्स को कंफर्म करते जाना है। सबसे पहले है पर्सनल इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल्स आएंगी, जैसे कि आपका Aadhaar number, PAN number, contact details और बैंक डिटेल्स। एक बार चेक करके कंफर्म कर देंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपको नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट चूज़ करना है। सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, स्टेट गवर्नमेंट हैं, प्राइवेट सेक्टर हैं, तो अदर्स पर क्लिक कर लेंगे। पेंशनर हैं तो वो सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपसे पूछेगा कि आप न्यू रिजीम में जाना चाहते हैं या आप ओल्ड रिजीम में फाइलिंग करना चाहते हैं। अगर हमें न्यू रिजीम में ही फाइलिंग करनी है तो हम यहाँ पर नो ही रहने देंगे, और अगर हमें ओल्ड रिजीम में जाना है तब हम यहाँ पर येस पर क्लिक करेंगे। न्यू रिजीम में 7 लाख रुपए तक की इनकम पर कोई भी टैक्स नहीं है। इसके बाद नीचे बैंक डिटेल्स ऐड करनी है। जितने भी आपके बैंक्स हैं इंडिया में उन सबको आपको यहाँ पर ऐड करना है। कोई बैंक अगर यहाँ पर रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है तो आप ऐड अनदर करके बैंक को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। कोई भी एक बैंक आपको रिफंड के लिए यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। कंफर्म कर देते हैं। इसके बाद है ग्रॉस टोटल इनकम।
सैलरी के एग्जाम्पशंस new tax regime में कोई भी नहीं मिलते हैं, सिर्फ इसके बाद है सैलरी की डिटेल्स, तो यहाँ पर एडिट पे क्लिक करेंगे। सैलरी यहाँ पर प्रीफिल्ड हो जाएगी आपके ट्वेंटी सिक्स ए एस से, आपको बस चेक करना है एक बार। और नीचे आएंगे तो आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन यहाँ पर ऑटो फिल मिलेगा। Income under the head salary आ गई, सेव कर देंगे। सैलरी के बाद है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। अगर आपको होम लोन का बेनिफिट लेना है और आपकी प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड है, आप खुद उसमें रहते हैं, तो वो बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने प्रॉपर्टी रेंट पे दी हुई है तब आप होम लोन डिडक्शन का बेनिफिट ले सकते हैं। तो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में यहाँ एडिट पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे कि आपकी प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड है या लेट आउट है। लेट आउट अगर हमने की हुई है तो यहाँ पे सबसे पहले हमें रेंट देना है कि हमें कितना रिसीव हो रहा है रेंट। दो लाख ले लिया हमने। Taxes paid to local authorities यहाँ पे हम थ्री थाउजेंड ले लेते हैं। इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल, आपके होम लोन पर कितना इंटरेस्ट पोर्शन है तो एक लाख पचास हज़ार हमने इंटरेस्ट पोर्शन ले लिया। नीचे हमारी इनकम आ गई है नेगेटिव में, इसे ऐड कर देते हैं। इसके बाद है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस, यहाँ ऐड पे क्लिक करेंगे। सेविंग बैंक से जो भी हमें इंटरेस्ट मिल रहा है वो ले लेंगे यहाँ पर। तो आप अपने पासबुक से या बैंक स्टेटमेंट से ले सकते हैं, क्योंकि अभी ए I S update नहीं है। जब ए I S update होगा तो वहाँ पर भी ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा। टेन थाउजेंड हमने सेविंग बैंक का इंटरेस्ट ले लिया। बैंक में डिपॉजिट्स हैं आपके, वहाँ से कोई एफडी पर इंटरेस्ट मिल रहा होगा तो वो ले लेते हैं। पच्चीस हज़ार हमने एफडी का इंटरेस्ट ले लिया। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के बाद ग्रॉस टोटल इनकम आ जाती है और इसके बाद है एग्जेम्प्ट इनकम। कोई एग्जेम्प्ट इनकम आपकी है तो यहाँ से देख सकते हैं आप कौन कौन से हेड यहाँ पे दिए हुए हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएगा एग्रीकल्चर इनकम अगर पाँच हज़ार रुपये से कम की है। ग्रॉस टोटल इनकम ही कंफर्म हो गई। इसके बाद आता है डिडक्शंस। new tax regime में सिर्फ एक ही डिडक्शन अलाउड है, एनपीएस कंट्रीब्यूशन बाय एम्प्लॉयर। बाकी कोई भी डिडक्शंस नहीं ले सकते हैं। एट्टी सी में कोई इन्वेस्टमेंट किया है, एट्टी डी में मेडिकल इन्वेस्टमेंट है, कुछ भी यहाँ पर क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो हम यहाँ कंटिन्यू कर देंगे। डिडक्शंस भी कंफर्म हो गई। इसके बाद है टैक्स पेड। यहाँ ऊपर दिखता है आपको टीडीएस ऑन सैलरी, जो कि आपके फॉर्म सिक्सटीन से यहाँ ऑटो पॉपुलेट होता है। और दूसरा मिलता है हमें TDS on income other than salary, जो कि जो कि होता है एफडी का टीडीएस या फिर डिविडेंड का टीडीएस भी हो सकता है। सैलरी वाले कॉलम पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक बार हमें कंफर्म कर लेना है कि सब कुछ यहाँ पे सही से रिफ्लेक्ट हो रहा है ट्वेंटी सिक्स ए एस से, और नीचे कंफर्म कर देंगे। इसके बाद है टोटल टैक्स लाइबिलिटी। अब ये हमारी कंप्यूटेशन आ जाती है। यहाँ पर हमें ग्रॉस टोटल इनकम और टैक्स कितना बना वो सब पता चलता है। और इसमें सबसे एंड में आएंगे तो ये ऑटो कैलकुलेट कर देता है कि आपका कितना टैक्स बन रहा है। टोटल टैक्स यहाँ पे बन रहा है दो लाख पचास हज़ार का। यहाँ पे हमारा रिफंड बन रहा है तो वो भी ऑटो कैलकुलेट हो जाएगा कि आप रिफंड के लिए एलिजिबल हैं। new tax regime में टैक्स स्लैब रेट्स काफ़ी कम है, इसीलिए यहाँ पे रिफंड आया है। अगर यही आईटीआर हम ओल्ड टैक्स रिजीम में फाइल करते तो मे बी कि यहाँ पर हमारी टैक्स लाइबिलिटी बन जाती। प्रीव्यू रिटर्न पे क्लिक करके एक बार रिटर्न को प्रीव्यू कर लेंगे। अगर कोई भी चेंजेस करने हैं तो हम वापस बैक पे जा सकते हैं और कोई भी अमाउंट चेंज कर सकते हैं। अब हम प्रोसीड टू वैलिडेशन करेंगे।
कोई भी अगर एरर है तो वो यहाँ पर आपको बता देगा कि आपके आईटीआर में कुछ एरर आ रहा है, तो आप यहाँ पे कॉलम पे क्लिक करके अपने एरर को रिजॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर बोल रहा है कि कंट्री मैंडेटरी, हमने कंट्री के कॉलम में फिल नहीं किया हुआ है, यहीं पर हम क्लिक करेंगे और ये हमें रीडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पर जैसे कि एड्रेस डिटेल्स में कंट्री नहीं लिखी हुई है तो हम यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम पिन कोड डाल के अपना पूरा एड्रेस यहाँ पे अपडेट कर देंगे और फिर से रिटर्न की फाइलिंग करेंगे। अब हमारा वैलिडेशन सक्सेसफुल हो गया है, एरर सारे रिमूव हो गए हैं। अब हम प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे। आधार ओटीपी से अपने आईटीआर को ई वेरीफाई कर लेंगे और आईटीआर सबमिट कर देंगे। ITR 1 सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म है और इसकी प्रोसेसिंग भी बहुत फास्ट होती है। विद इन 1 या 2 डेज़ आपका ITR 1 प्रोसेस हो जाता है अगर आपने सही से फाइलिंग की है और कोई भी एरर्स यहाँ पे नहीं किए हैं। आई होप कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। Thank you so much for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe and healthy. Bye bye.